हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार सभी को। मैं शेफ अशोक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel cooking with chef Ashok. तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में fish chilli कैसे बनाई जाती है। fish chilli खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और आप इसको ईजिली घर पर बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करते हैं।
तो ये देखिए, यह है वो fish chilli dry जो आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ। ये बनाने में इतनी ज़्यादा आसान होती है कि आप इसको सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट में घर पर बना सकते हैं। तो वीडियो आपने पूरा देखना है, बिना स्किप किए देखना है, तभी आप इस रेसिपी को बनाना सीख पाएंगे। तो यहाँ पे मैंने फ़िश ली है, बोनलेस फ़िश का मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। स्वाई बोनलेस फ़िश है ये। और इसमें सबसे पहले थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे। सॉल्ट डालने के बाद इसमें आधा छोटा चम्मच डालेंगे Aromate powder, आधा छोटा चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे, थोड़ा सा इसमें Chilli Paste डालेंगे। अब इन सबको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये हमारी फर्स्ट मैरिनेशन हो गई। फर्स्ट मैरिनेशन करना बहुत ज़रूरी होती है, नॉन वेज जो डिशेस बनती हैं। फिर इसके बाद हम इसमें बाइंडिंग ऐड करेंगे। तो बाइंडिंग के लिए यहाँ पे एग वाइट डालेंगे थोड़ा सा। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो पूरा एग इसमें डाल सकते हैं, एग योक भी डाल सकते हैं। कॉर्नफ्लावर डालेंगे, 2 छोटे चम्मच भर के मैंने देखिए इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड किया है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। एग से अच्छी बाइंडिंग आएगी और कॉर्नफ्लावर से अच्छा क्रंच आएगा हमारी फ़िश में जब इसको हम फ्राई करेंगे। तो ये देखिए अच्छे से हमारी फ़िश कोट हो चुकी है यहाँ पे। अभी हम इसके पकौड़े बनाएंगे। तो यहाँ पे ऑयल का टेम्परेचर आपने मीडियम रखना है, ज़्यादा लो टेम्परेचर में फ़िश को फ्राई नहीं करना है। और एक एक करके आपने सारे पीसीज फ्राई करने के लिए डाल देने हैं। अब पोर्शन में कुछ लोग 8 पीस देते हैं और कुछ लोग 12 पीस भी देते हैं। तो यहाँ पे मैं लगभग 12 पीस फ्राई कर रहा हूँ फ़िश के। और पीस आपने ज़्यादा बड़े नहीं रखने हैं, जब fish chilli बना रहे हो तो छोटे छोटे पीस काटने हैं फ़िश के। आराम से फ्राई होने देना है मीडियम फ्लेम में। अभी मैंने गैस की फ्लेम यहाँ पे बढ़ाई नहीं है। तो ये देखिए हमारी जो फ़िश है लगभग 70% तक पक चुकी है यहाँ पे। अब हम फ़िश को थोड़ी देर के लिए बाहर छोड़ देंगे और उसके बाद थोड़ी देर बाद इनको फिर से फ्राई करेंगे। तो लगभग 30 सेकंड के बाद मैंने देखिए फ़िश को दोबारा से फ्राई करने के लिए ऑयल में डाल दिया है। बट अब यहाँ पे ऑयल का जो टेम्परेचर रहेगा वो हाई रहेगा। हाई टेम्परेचर में आपने फ़िश को थोड़ी देर के लिए फिर से फ्राई करना है। ऐसा करने से क्या होता है, फ़िश के पकौड़े अच्छे क्रिस्पी बनते हैं, अच्छे क्रंची बनते हैं। तो ये देखिए गरम गरम तेल में मैंने फ़िश को निकाल लिया है। तो आप इसको ऐसे फ्राई करके देखिए, आपके फ़िश के पकौड़े सही में बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। तो चलिए अब जल्दी से मसाला बना लेते हैं fish chilli का। तो यहाँ पे मैंने एक चाइनीज़ बोक ली है और उसमें लगभग 2 बड़े चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल जैसे थोड़ा हीट हो जाए इसमें डालेंगे चॉप गार्लिक। तो 2 छोटे चम्मच यहाँ पे मैंने चॉप गार्लिक ऐड किया है। चाइनीज़ फूड में जिंजर और गार्लिक का अच्छा खासा यूज़ किया जाता है, तभी उसमें अच्छा टेस्ट आता है। तो गार्लिक को आपने अच्छे से पका लेना है। गैस की फ्लेम यहाँ पे हाई रहेगी।
Chinese food की कुकिंग हाई फ्लेम में की जाती है। फिर हम इसमें ग्रीन चिल्ली ऐड करेंगे। मिर्ची आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें जिंजर भी ऐड कर दिया है। और ये कटिंग है कैप्सिकम, प्याज, रेड येलो बेल पेपर, ये भी मैंने साथ में इसमें डाल दी है। अब हाई फ्लेम में हमने इनको कुछ सेकंड तक टॉस करना है, ज़्यादा नहीं, 30 सेकंड से ऊपर टॉस नहीं करना है इनको। इनमें जो क्रंच है वो रहना चाहिए। तो देखिए वेजिटेबल हमारी हल्की सी पक चुकी है। फिर हम इसमें Chilli Paste ऐड करेंगे और Chilli Paste को भी आपने हल्का सा वेजिटेबल के साथ पका लेना है। अगर आपके पास Chilli Paste ना हो तो आपने क्या करना है, देगी मिर्च पाउडर लेना है और पानी में घोल के यहाँ पे सब्जियों में डाल देना है, सेम ही टेस्ट आएगा। तो देखिए थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देंगे, बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालना है, ज़्यादा पानी डालेंगे तो वेजिटेबल का क्रंच खत्म हो जाएगा। ये सिर्फ हम सॉस पकाने के लिए ऐड कर रहे हैं पानी। यहाँ पे आधा छोटा चम्मच इसमें सॉल्ट डालेंगे, आधा छोटा चम्मच Aromate पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच वाइट विनेगर डालेंगे और डार्क सोया सॉस डालेंगे एक बड़ा चम्मच भर के, और एक छोटा चम्मच टमाटो केचप भी डाला है। टोमेटो केचप इसमें ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालिए, अगर आप स्पाइसी खाते हैं तो टोमेटो केचप को आप स्किप कर सकते हैं। तो अब हाई फ्लेम में एक बार सारी सॉसों को गर्म कर लेते हैं। तो देखिए बॉयल यहाँ पे आ चुका है। फिर हम इसमें थोड़ा सा स्प्रिंग ऑनियन डालेंगे, हरा प्याज, और अच्छे से इनको मिक्स कर लेते हैं। और गैस की फ्लेम आपने यहाँ पे एकदम हाई रखनी है ताकि मसाला ड्राई हो जाए। जब मसाला एकदम ड्राई हो जाएगा ना, तभी आपने इसके अंदर जो फ़िश के पकौड़े बना के रखे हैं ना, वो ऐड करने हैं। और ये देखिए फिर से हाई फ्लेम में आपने इन पकौड़ों को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। और फ़िश के पकौड़ों को मसाले में डालने के बाद आपने फ़िश को ज़्यादा पकाना नहीं है। हाई फ्लेम में आपने हल्का सा इनको टॉस करना है ताकि मसाला सॉस वगैरह जो है फ़िश के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए। तो ये हमारी fish chilli dry बनके तैयार हो चुकी है। वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.